नोट करें ये क्वेश्चन, के के किन मानों के लिए समीकरण निकाय, ये पूरा एक सिस्टम ऑफ इक्वेशंस है, ये संगत है। तो देखिए के के किन मानों के लिए समीकरण निकाय संगत है। पहले आप देखिए ये नॉन होमोजीनियस सिस्टम है, तो नॉन होमोजीनियस सिस्टम में आपका संगत के लिए कंडीशन जो होती है वो आपको हमेशा ध्यान रखनी चाहिए कि rank of A is equal to rank of A colon B, बस इतने से मतलब है हमें। नंबर ऑफ वेरिएबल्स का तो तब चाहिए होता है हमें जब आपको यूनिक सॉल्यूशन या फिर इनफाइनाइट सॉल्यूशन इसके बारे में डिस्कस करना हो। हमें केवल कंसिस्टेंसी डिस्कस करनी है। क्वेश्चन कह रहा है कि के के किन मानों के लिए, के यहाँ पे देखिए मिस, मिसिंग टर्म है, अननोन टर्म है, इनके क्या क्या वैल्यूज इनकी हम ले लें कि हमारा ये सिस्टम ऑफ इक्वेशन है ये कंसिस्टेंट हो जाए। तो कंसिस्टेंसी की जो कंडीशन है, रैंक आपकी इसके ऑगमेंटेड की रैंक कोफिशिएंट के बराबर आनी चाहिए, ये चीज़ है, ठीक है ना। तो इसी के ऊपर हम काम करेंगे। हम सबसे पहले ऑगमेंटेड मैट्रिक्स निकाल के उसकी रैंक पता करने की कोशिश करेंगे। तो here augmented matrix will be, तो ऑगमेंटेड क्या बनेगी यहाँ से, A colon B equal to three two one minus one one two K one minus K colon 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 one two minus one. देखिए टाइम हमारे पास कम है और आपके पास ज़्यादा है, ठीक है ना। तो हम क्या करते हैं, हम आपको ऑपरेशंस बस लिखवाते हैं और क्या फ़र्क पड़ेगा वो मैं नोट कर देता हूँ यहाँ पे, क्योंकि मैंने इसे सॉल्व करके पूरा रखा हुआ है अपने पास, तो इसलिए मैं केवल उस ऑपरेशन का क्या रिजल्ट होगा वो नोट करता चला जाता हूँ, बाकी पे क्या फ़र्क पड़ेगा वो आप निकालते रहिएगा, ठीक है ना। तो इस बिल्कुल पूरा स्किप भी नहीं कर रहे हैं कि सीधे कोलन फॉर्म में पहुँच जाएँ, हम ऑपरेशन बताते जाते हैं। बताइए पहला ऑपरेशन क्या लगना चाहिए यहाँ, हमेशा ध्यान रखिए रो ऑपरेशन ही होते हैं केवल। और बताइए पहला ऑपरेशन यहाँ पे क्या लगना चाहिए, चैट बॉक्स में लिख के बताइए मुझे। हम इसे इकोलन फॉर्म में रैंक पता करना है, हमें इसे इकोलन फॉर्म में चेंज करना है। पहला ऑपरेशन क्या होना चाहिए, R one by three. Adarsh R one by three भी सही हो सकता है, लेकिन अगर हमें वन मिल रहा है यहाँ पे तो हम उसे इंटरचेंज कर देंगे। वो भी तरीका सही है, कोई ऐसी बुराई नहीं है उसमें, आप कोई भी एलिमेंट्री ऑपरेशन ले सकते हैं, लेकिन अगर वन मिल रहा है तो फिर बिना डिवाइड किए भी काम चल जाएगा हमारा। तो पहला ऑपरेशन आपका क्या हो जाएगा, R one interchanged by R three. इससे आपका क्या होगा, वन ऊपर पहुंच जाएगा, वन टू थ्री ऐसे बन जाएगा। बाकी क्या है वो आप बाद में अपना डिटेल में लिखिएगा, उसको छोड़ दीजिए, अभी करने की कोशिश मत करिए, नहीं तो फिर आप मेरे साथ नहीं चल पाएंगे।
अब इसके बाद केवल खाली खाली यही स्पेस लिखते रहिए आप, fill up as a question आपका fill up fill in the blanks बन जाएगा और बाद में आप उसे फिलअप कर दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद देखिए अब इनको ज़ीरो ज़ीरो करा जाता है, तो are to में से डबल इसका सब्ट्रैक्ट कर देंगे, R two tends to R two minus double of R one और R three tends to R three minus, इसमें से इसका तीन गुना सब्ट्रैक्ट कर देंगे थ्री ऑफ are one. तो इससे जो रिजल्ट बनेगा इक्विवेलेंट टू, ये ऑगमेंटेड मैट्रिक्स अब इक्विवेलेंट में चलने लगेगी और वन ज़ीरो ज़ीरो बन जाएंगे। यहाँ क्या होता है वो आप देखिएगा बाद में। अच्छा, मुझे यहाँ पे लिखना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पर जो है वो क्या आ रहा है वो हमें देखना पड़ेगा। यहाँ पर आ रहा है माइनस थ्री और minus seven, minus three minus seven आ रहा है। बाकी आगे के जुड़ करके के ऐड होगा, वो वन प्लस के या टू प्लस के जो भी बने वो सब आप बाद में लिखते रहिएगा। इसको मैं छोड़ रहा हूँ ये आपके लिए, ठीक है। कोलन कोलन कोलन, और ये आप कैलकुलेट करते रहिएगा। अब क्या स्टेप होना चाहिए, यहाँ पे वन वन बनाएंगे ताकि फिर सब्ट्रैक्ट करके यहाँ ज़ीरो बनाया जा सके। तो इसलिए हम क्या करेंगे, are to को डिवाइड कर देंगे, R two divide R two tends to R two by minus three and R three tends to R three by minus seven. इससे हमारी जो मैट्रिक्स बन जाएगी वो ये बन जाएगी one zero zero one one, और बाकी जो भी एलिमेंट्स हैं वो स्टार से लिख देता हूँ मैं, colon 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 star star star. अच्छा, अब क्या होगा, देखिए ज़ीरो करना है तो हम क्या करेंगे, R three tends to R three minus R two, ठीक है ना। तो ये हो जाएगा हमारा वन ज़ीरो ज़ीरो और one zero dash star colon star और स्टार कोलन स्टार, और तीसरा जो है हम लिख देते हैं ज़रा यहाँ पे two k plus seven upon twenty one, two k plus seven upon twenty one and sixteen upon twenty one, ये आ रहे हैं। ये आप सॉल्व करके निकालिएगा आप आराम से। आर थ्री में R three equal to three R three minus seven R two, हाँ वो भी कर सकते हैं, लेकिन ऐसा है ना फिर वो कैलकुलेशन थोड़ी मुश्किल होने लगती है, वो फिर उसका डबल ट्रिपल करके अगर भूल गए आप कहीं तो फिर गड़बड़ हो जाएगा। तो चाहे वैसे कर लीजिए चाहे ऐसे कर लीजिए, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, इतना आएगा आपका, क्योंकि मैंने करके रख रख देख रखा है तो इसलिए आपका इतना ही आएगा, two k plus seven by twenty one और सिक्सटीन बाई ट्वेंटी वन, ठीक है। इसको कंप्लीट दोबारा से देख के अपना आराम से करते रहिएगा। हमारा एम है ये चीज़ डिस्कस करना, इसके यहाँ पर डिस्कस करना, कैसे डिस्कस करेंगे इस क्वेश्चन को।
अब देखिए क्वेश्चन था हमारा के के किन मानों के लिए समीकरण निकाय संगत होगा। तो देखिए यहाँ पर आप देखिए ये नंबर क्या है, सिक्सटीन बाई ट्वेंटी वन। ये नंबर जो है वो इससे डिसाइड होगा, ऊपर तो नंबर आए हैं और ये सिक्सटीन बाई ट्वेंटी वन आया, इसका मतलब ये रैंक ऑफ ऑगमेंटेड मैट्रिक्स जो है यहाँ पे वो पक्का पक्का थ्री है, क्योंकि number of non zero rows उसकी थ्री मानी जाएंगी। We see that भाई आपका ये सिक्सटीन बाई ये जीरो थोड़ा ना हो सकता है, तो प्योर नंबर है, तो हमेशा इतना ही रहेगा। तो आपकी नॉन जीरो रोज थ्री निकलेंगी ऑगमेंटेड की, ऑगमेंटेड की थ्री निकलेंगी। अब आप देखिए अगर आपको कंसिस्टेंसी चाहिए तो इसकी रैंक भी थ्री ही निकलनी चाहिए। For consistency of system of equations row A is equal to row A colon B, यानी कि थ्री होना चाहिए, होनी चाहिए। अब मुझे बताइए इसकी रैंक जो है वो थ्री कैसे हो सकती है? इसकी रैंक थ्री तभी हो सकती है, ये नॉन ज़ीरो, ये नॉन ज़ीरो, दो तो नॉन ज़ीरो रोज हैं, ये आपका कहीं ज़ीरो ना हो जाए, गड़बड़ हो जाएगा आपका। इसको भी रैंक थ्री होने के लिए फिर ये क्या होना चाहिए, ये तीसरी चीज़ जो है वो कोई ना कोई नंबर ज़रूर आना चाहिए। तो हमने ये देखा for consistency of system of equation, ये इसकी रैंक भी, रैंक ऑफ कोफिशिएंट मैट्रिक्स भी तीन होनी चाहिए। और तीन कब होगी, जो कि तभी संभव है, इंग्लिश वाले लिख सकते हैं which is possible only when, हाँ बिल्कुल सही बात है कि आपका ये जो एलिमेंट है वो ज़ीरो ना आ जाए। Two k plus seven equal point twenty one not equal to zero, तब रैंक थ्री होगी। अगर ये ज़ीरो नहीं आया तो इसकी भी रैंक तीन होगी, उसकी तो है ही ऑगमेंटेड की तीन, तो आपका कंसिस्टेंसी सही हो जाएगी। इस चीज़ को फिर से देख लीजिए, रैंक इसकी आपकी ऑगमेंटेड की हमेशा तीन रहेगी। अब कंसिस्टेंसी के लिए आपको कोफिशिएंट की भी तीन चाहिए क्योंकि बराबर होनी चाहिए। और बरा इसकी रैंक तीन कैसे निकलेगी, इसकी रैंक दो तो पक्का है, तीसरी तब होगी जब ये नॉन जीरो हो, क्योंकि अगर ये जीरो रह गया तो फिर इसकी रैंक दो ही रह जाएगी, फिर आपका कंसिस्टेंसी नहीं हो पाएगी। तो कंसिस्टेंसी के लिए चाहिए कि हमारा ये जो एलिमेंट है वो नॉन जीरो हो, यानी कि ट्वेंटी वन को इधर ले जाएंगे ख़त्म, two k plus seven not equal to zero, यानी कि two k equal to minus seven, यानी कि k not equal to minus seven by two. तो k की वैल्यू k के किन मानों के लिए, तो आप देखिए माइनस सेवन बाई टू नहीं होना चाहिए, बाकी सब होने चाहिए। अतः k equal to not equal to minus seven by two के लिए समीकरण निकाय संगत होगा। सारा दिमाग आपका यहाँ लगना था करके, ये ये तो चीज़ कर लेगा कोई भी, स्टेप बाय स्टेप चलता जाएगा, कैलकुलेशन मिस्टेक ना हो तो यहाँ तक तो आप पहुँच जाओगे। इसके बाद जो था वो मेन चीज़ थी इसकी, इसीलिए मैंने क्वेश्चन कराया, ठीक है। तो अब इसी के जैसा एक और क्वेश्चन ट्राई कर लेते हैं। वो ये नॉन होमोजीनियस के लिए था, वो होमोजीनियस के लिए है। लिखिए क्वेश्चन, लैम्डा के किन मानों के लिए, लैम्डा के किन मानों के लिए समीकरण निकाय three x plus y minus lambda z equal to zero, four x minus two y minus three z equal to zero, two lambda x plus four y plus lambda z equal to zero के अनंत हल हैं। तो देखिए सबसे पहले ध्यान दीजिए आपका क्या है, ये सिर्फ सिस्टम जो है आपका होमोजीनियस है, ठीक है ना, होमोजीनियस है तो इसलिए आप क्या करोगे, केवल कोफिशिएंट मैट्रिक्स की रैंक निकालने की कोशिश करोगे। तो यहाँ पर आपकी कोफिशिएंट मैट्रिक्स है three one minus lambda, four minus two minus three, two lambda four lambda, ये आपकी कोफिशिएंट मैट्रिक्स है। अब इसकी रैंक निकालनी है तो रैंक निकालने के लिए रैंक निकालने के लिए अब क्या है, आपको इक्वलन फॉर्म चाहिए, और इक्वलन फॉर्म के लिए क्या करना पड़ेगा, अब देखिए यहाँ पे कहीं भी वन नहीं है तो सीधा सीधा मेरे पास एक ही तरीका है कि इनको जो इसको पहले वन बना दिया जाए, यानी कि R one tends to R one by three. तो जब आप ऐसा कर दोगे, ये ऑपरेशन कर दोगे, तो हमारी जो मैट्रिक्स है उसमें वन आ जाएगा यहाँ, यहाँ फोर और टू लैम्डा रहेंगे। बाकी क्या होता है वो बात की वो आप अपने आप करना, इसको भी मैं शॉर्ट में ही करा रहा हूँ। सी वन सी टू को इंटरचेंज नहीं नहीं नहीं, इकोलन फॉर्म जो है वो दो तरह की होती हैं, row echelon form, column echelon. तो हमारे पास रो इकोलन है, बताया नहीं गया है लेकिन आपको अंडरस्टूड है ये। आप देखिए किसी भी क्वेश्चन में रो ऑपरेशन के अलावा कॉलम नहीं कराया गया है। अच्छा देखिए ये टू लैम्डा भी आपका गड़बड़ करेगा, तो आप क्या करिए R three tends to R three by two lambda कर दीजिए, और जब इसको भी डिवाइड करने लगे हाँ तो इसको भी कर दीजिए, R two R two tends to R two by four, वो क्यों रह जाए, तो तीनों को ही डिवाइड जब आप कर दोगे, क्योंकि टू लैम्डा देखिए इसमें से क्या सब्ट्रैक्ट करोगे जीरो आ जाए, जीरो नहीं आएगा, इसलिए वन बना दीजिए सबको, तो आपके ये ये जो है वन वन ही आ जाएंगे।
तीनों ही वन कर दिए हमने, फिर दो तो करने ही थे तो फिर तीसरे को भी साथ में वन कर दिया। अब सिंपली कौन सा ऑपरेशन करेंगे आप, R two tends to R two minus R one and R three tends to R three minus R one. R one को ही इन दोनों से सब्ट्रैक्ट करेंगे तो आपके ये जो है वन ज़ीरो ज़ीरो आ जाएंगे। अब यहाँ पे जो नंबर आएगा मैं लिख देता हूँ माइनस फाइव बाई सिक्स आ रहा है, और यहाँ पर जो नंबर आ रहा है वो six minus lambda by three lambda, six minus lambda by three lambda ये आ रहा है। बाकी आपके जो है जो भी आएंगे वो आप देखते रहिएगा, हिंट नोट करिए बस आप, है ना, समझते रहिए कैसे क्या हो रहा है। अब इसके बाद इनको वन वन बना देंगे, तो इसके लिए क्या करेंगे आप, R two tends to R two divide by minus five by six and R three tends to R three divide by six minus lambda by three lambda. अब वो अलग बात है कि आप three lambda by six lambda से मल्टीप्लाई कर दें हर एक में, तो ये आ जाएगा one zero zero one one, ये इस तरह से आ जाएगा। यहाँ यहाँ पे थोड़े से कॉम्प्लिकेटेड टर्म्स आएंगी, लेकिन आप जो है वो धैर्य बनाए रखिएगा, पेशेंस बनाए रखिएगा और करते रहिएगा बस। आप क्या करेंगे, इसको ज़ीरो बनाना है तो R three tends to R three minus R two, तो ये आपका हो जाएगा one zero zero star one zero star star star. और यहाँ पर जो आ रही है चीज़ वो मैं लिख देता हूँ, उसको ज़्यादा सॉल्व नहीं करना है, बस सीधे माइनस करके ही लिख दिया है, तो इसलिए वो चीज़ आ रही है आपकी। क्या करूँ मैं, बहुत लंबा है ये तो, चलिए लिखते ही हैं। ये आ रहा है आपका three lambda by six minus lambda, दिख रहा है? हाँ, three lambda by six minus lambda into three plus two lambda by six plus six by five minus nine plus four lambda by twelve. Actually अंदर सॉल्व नहीं किया ना थोड़ा सा, तो केवल जो आया होगा इसमें और जो आया होगा इसमें उसको माइनस करके लिख दिया है बस, इसलिए वो थोड़ा सा लंबा दिख रहा है। अब देखिए ज़रा क्या होता है। ये हमारा होमोजेनियस सिस्टम था। अब इसकी रैंक देखिए आप, और कब यूनिक सॉल्यूशन होंगे और कब इनफाइनाइट। क्वेश्चन में हमसे पूछ रहा था कि ये जो हमारा सिस्टम है इसके इनफाइनाइट सॉल्यूशन कब होंगे। तो आप देखिए जब rank row of A N के बराबर होती है तो तो यूनिक सॉल्यूशन होता है, और वो यूनिक क्या कहते हैं, ट्राइवियल सॉल्यूशन, आज ही पढ़ा हमने पिछले वीडियो में। और जब हमारी रैंक जो है वो लेस देन एन होती है तो इनफाइनाइट सॉल्यूशन एग्जिस्ट करता है। तो हमसे क्वेश्चन इनफाइनाइट सॉल्यूशन के लिए पूछा है, तो हम क्या करेंगे इनफाइनाइट सॉल्यूशन के लिए फिर क्या होना चाहिए, अगर आपका ये नंबर यहाँ पे आया कुछ तो तो रैंक तीन बन जाएगी ना। यहाँ पे अगर ये नॉन जीरो नंबर आ गया तो तो आपकी number of rows non zero तीन हो जाएंगी, रैंक तीन हो जाएगी। और आपको इनफाइनाइट सोल्यूशन चाहिए तो इनफाइनाइट सोल्यूशन के लिए रैंक कम होनी चाहिए एन से, तो यानी कि इससे कम होनी चाहिए, यानी कि कम से कम यहाँ तो जीरो आया है। कहने का मतलब ये है कि अगर आपका जैसे यहाँ पे नंबर आया कुछ, तो नंबर आया तो उस केस में आपकी number of non zero rows तीन हो जाएंगी, तो रैंक आपकी तीन हो जाएगी, और नंबर ऑफ वेरिएबल्स भी तीन है, तो नंबर ऑफ वेरिएबल और रैंक बराबर हो गया, तो इसका मतलब तो यूनिक सोल्यूशन हो जाएगा ना। अगर आपको इनफाइनाइट सोल्यूशन चाहिए तो ये ज़ीरो हो, ये ज़ीरो होने से क्या होगा, आ, उस केस में ये ज़ीरो नॉन ज़ीरो रोज दो बचेंगी, रैंक आपकी कम हो जाएगी नंबर ऑफ वेरिएबल से, और आपके इनफाइनाइट सोल्यूशन एग्जिस्ट कर जाएंगे, ये वाली कंडीशन लगने लगेगी। तो इसका मतलब ये हुआ फॉर इनफाइनाइट सॉल्यूशंस, ध्यान से देखिए क्या लिख रहे हैं हम, फॉर इनफाइनाइट सॉल्यूशंस, इसके बाद इनफाइनाइट सॉल्यूशन के लिए rank of A should be less than n, n मतलब यानी कि कितना, three, which is possible. Rank कम कैसे हो सकती है, which is possible only when क्या होना चाहिए, ये चीज़ हमारी ज़ीरो होनी चाहिए। Three lambda by six minus lambda, three plus two lambda by six plus six by five minus nine plus four lambda upon twelve is must be equal to zero. इसको सॉल्व करेंगे आप, ये क्वाड्रेटिक बनेगी। आ, मैं लिख देता हूँ सीधे lambda square plus eight lambda minus nine equal to zero. मैंने सॉल्व करके रख रखा है इसलिए कंफर्मेशन है मुझे। और जब इससे सॉल्व करेंगे आप तो लैम्डा की वैल्यू आ रही है minus nine and lambda equal to one, यानी कि लैम्डा की वैल्यू दो है, माइनस नाइन और वन, जिन पर इसके सॉल्यूशन इनफाइनाइट एग्जिस्ट करेंगे। अदरवाइज बाकी सारे केस में सॉल्यूशन जो है वो यूनिक होगा। मतलब इतने इतने पे ही ज़ीरो हो जा रहा होगा यहाँ पे ना, तो ज़ीरो हो जाएगा, रैंक कम हो जाएगी, रैंक कम हो जाएगी तो हमारा इनफाइनाइट सॉल्यूशन एग्जिस्ट करने लगेंगे। कैलकुलेशन अगर छोड़ दें तो कंसेप्ट बस यहीं पे है, केवल ये तीन लाइन है बस, यहीं पे सारा सोचना होता है। जब आपकी इक्विवेलेंट फॉर्म बन जाती है वहीं से आपको सोचना होता है। ठीक है, तो क्लियर है, तो आप इसकी एक्सरसाइज आज कंप्लीट कर लीजिएगा। हम कल से नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे, कैली हैमिल्टन थ्योरम वाला चैप्टर है, बहुत आसान चैप्टर है अगला वाला। इसमें दिक्कतें थी थोड़ी सी, चार एक्सरसाइज थी हमारे पास, चार तरह के कंसेप्ट थे। अगले वाले में ऐसा नहीं है, दो दिन में कंसेप्ट हो जाएंगे और एक दिन में एक्सरसाइज हो जाएगी, उसमें कोई ज़्यादा बड़ी दिक्कत नहीं है। इस वीक में आपका ये पूरा हो जाएगा, थर्ड चैप्टर पूरा हो जाएगा। सेकेंड चैप्टर ने ज़्यादा टाइम ले लिया। ठीक है, तो फिर बाकी कल मिलते हैं। Okay, thank you, welcome, have a good day.